Mr. Gardner इस तरफ जी इस तरफ आई लो वो नंबर दुबारा से मुझे लकवाना सिर्म जी अजसरा से के लोग मेंवाना क्रिस कांळनर प्रिस कांळनर Кैसे एचे आप खुड ओने गित क्रिस कांळन भंद क्रिस कांळनर क्रिस कांळनरging पिचले अधे घंटे्सा बाहर बढ़τε यह ने जी सोचरा था के debe era शाल को ससक्षे और मैं इसी कहानी बाना चाहते था जो आपको मतासिर भी करें मुझे यकीन है कि आपको मेरी बात पसंद आएगी क्योंकि इसमें इमान्दारी है कमिट्मेंट है टीम प्लैन है को इसे कहानी बनाऊ लेकिन ऐसी कोई कहानी मेरे जहन में नहीं तो सची बात ये है मुझे गिरफतार किया गया था पार्किंग टिकेट ना भरने की वज़े से पार्किंग टिकेट और अजिधा पुली स्टेशन से भागता हो यहाँ पर पहुँचाओ सर गिरफतार होने से पहले तुम क्या कर रहे थे मैं पेट कर रहा था अपना पूरा अपार्टमेंट खुश्क हो गया है के नहीं उमीद तो है सर जे ने बताया कि तुम काफी पूर उमीद हो यह पिछले एक महीने से बिल्डिंग के सामने खड़ा इंतजार कर रहा है वह बहुत ही पूर उमीद है महंती दिखाई देते हो काश ऐसा ही हो और तुम यह बिजनस सीखना चाहते हैं? जे सर मैं यह काम सीखना चाहता हूँ क्या तुम ने से पहले से सीखना शुरू कर दिया है? जी बिल्कुल सर जे जी सर तुम क्रिस से कितनी बार मिले हो? मुझे याद नहीं शायद एक दो बार क्या पहले कभी ये इस लिबास में नजर आया है नहीं, हमेशा जैकेट और टाई में स्कूल में फर्स्ट क्लास स्कूल, हाइ स्कूल जी सर कितने लोग थे क्लास में बारा लोग ठीक है लेकिन इसके साथ मैं अपनी रेडार क्लास में भी फर्स्ट था और नेवी की क्लास में भी और उसमें 20 लोग थे क्या मैं कुछ कहूँ मैं इस किसम का आद्मी हूँ अगर आप मुझसे कुछ पूछे और मेरे पस उसका जवाब नहो तो मैं कहूँगा मुझे नहीं पता मगर एक बात जुरूर है मैं उसका जवाब लाके दूँगा और वो मैं हर कीमत पे करके दिखाऊँगा क्या ये मुनासिब नहीं क्रिस तुम्हारे खयाल में अगर कोई लड़का बिना शेड के इंटर्व्यू देने आए मैं उसे रख लूँ तो तुम क्या कहोगे उसने फिर ज़रूर बहुती अच्छी पेंट पहनी होगी